Hi guys, welcome back to my channel blessings tarot. आज की आपकी pick a card reading है कि आपके शादी का प्रपोज़ल कब आएगा। ये रीडिंग जो है वो दोनों लो दोनों जो ग्रुप्स हैं उनके लिए है कि अगर आपके माइंड में कोई पर्सन है जिनके साथ रिलेशनशिप में है, तो अगर आप उनके बारे में जानना चाहते हैं कि वो आपका प्रपोज़ल कब भेजेंगे, या फिर अगर आप सिंगल हैं और आपको वैसे ही अपने जो है लाइफ पार्टनर की तलाश है और आपको आ, मतलब ये इस बारे में आपको अगर जानना है कि वो आपका प्रपोज़ल कब आएगा शादी का, तो या आपके लिए भी ये रीडिंग है। ठीक है, तो ये दोनों ग्रुप्स के लिए मैं रीडिंग कर रही हूँ। ठीक है, तो आप ये माइंड में रखिएगा। उसके लिए आपके सामने तीन पाइल्स हैं, pile one red heart, pile two ये ब्राउन कलर का टेडी बियर एंड pile three ये शॉकिंग पिंक कलर का बोट। जो सा पाइल आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है आप मेडिटेट करके उसको चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, उसके लिए आप वीडियो को पॉज कर लीजिए, अपने आराम से आंखें बंद करके पहले आप पाइल चूज़ कीजिए और मैं आपसे मिलती हूँ आपकी रीडिंग पर। जी welcome pile number one, जिन्होंने रेड कलर का हार्ट चूज़ किया था। आइए देखते हैं कि आपका wedding proposal कब तक आएगा और कब तक आपकी नियरली शादी होगी। तो ये एनर्जी डेक से पहले देखते हैं, हमारे पास है जी blossoming abundance, happy family, angel of love, tarot cards है जी हमारे पास sun, page of pentacles, eight of cups, justice card, hermit and moon. एक मिनट कार्ड्स को लगा लें, फिर हम बात करते हैं आपकी एनर्जी पर कि क्या चल रहा है। अच्छा जी, तो pile number one wedding proposal का आपने पूछा है, तो वेडिंग का आपका ये है कि इस टाइम जो आपकी एनर्जी चल रही है, ठीक है, वो आप ये मून के उसमें हो। ठीक है, मून की एनर्जी के अंदर आप इस टाइम मूव कर रहे हो। मून की एनर्जी ये है कि आपको कोई ना किसी किस्म की मेंटल क्लैरिटी का प्रॉब्लम है। ठीक है, मतलब प्रॉब्लम नहीं है, मतलब आपका जो जहन है ना, जो इस टाइम आपका माइंड है, वो इस टाइम के मतलब बिल्कुल एक क्लियर एक पॉइंट पर नहीं सोच रहा।
आपको डाउट्स आते हैं, ठीक है, आपको परेशानी, आपको पैनिक आता है कि पता नहीं मेरा क्या बनेगा, आपके रिलेशनशिप का क्या बनेगा, ठीक है, आप कन्फ्यूजन में हो, ठीक है, इल्यूजन में हो, फियर है आपको किसी किस्म का। हो सकता है आपका पास में कोई कोई बहुत ही मतलब ब्रूटल किस्म का ब्रेकअप हुआ है जिसकी वजह से आपका माइंड इस तरह का बन चुका हुआ है कि आपको कोई क्लैरिटी ही नहीं है इस टाइम, ठीक है। और आपको ऐसे लगता है जैसे आपको कुछ नहीं मिलना ज़िंदगी में और आपने ऐसे अकेले ही रह जाना है। इस किस्म की आपकी कभी कभी ज़हन में बातें जो है वो आ जाती हैं, ठीक है जी। विद द हर्मिट कार्ड आप आ, जो आपके पर्सन हैं जिनके बारे में आपने पूछा या जो आपकी फ्यूचर लाइफ पार्टनर है, ठीक है, ये उनकी एनर्जी है इस टाइम, ठीक है। आपका जो प्रपोज़ल है या जो आपकी शादी है उसका ये है कि वो अभी एकदम से नहीं आ सकता, बीच में थोड़ी सी रुकावटें हैं, आपको सर्चिंग करना पड़ेगा, वो आपको सर्च कर रहे हैं, ठीक है ना। आप लोगों का जो है सोल कनेक्शन है दोनों का आपस में, ठीक है, सोल कनेक्शन है, लेकिन उनको जो रास्ते में प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो इस किस्म की है कि उनके रास्ते में कोई कोई ना कोई ब्लॉकेज, कहीं ना कहीं ब्लॉकेज है। अभी आप माने या ना, ठीक है, उनको कोई ना कोई मसला ऐसा हो है जिसकी वजह से वो अभी आपको राइट अवे प्रपोज नहीं कर सकते। ये हर्मिट का कार्ड ही होता है सर्चिंग का और प्रॉब्लम्स का, ठीक है ना। अभी आगे देखते हैं कि उनको क्या प्रॉब्लम हो सकती है। जस्टिस कार्ड, ये कार्ड क्लियर कट बता रहा है कि क्यों वो अभी आप अभी तक आपका प्रपोज उन्होंने नहीं किया या अभी तक आपका प्रपोजल नहीं आया, ठीक है। उसकी वजह ये है जी कि जो आपके पर्सन है या जो आपके फ्यूचर पार्टनर है वो अपने लाइफ में अभी तक स्टेबल ही नहीं हुए हैं, अभी तक अपने पाँव पे खड़े ही नहीं हुए हैं, अभी तक वो अपने आप को बैलेंस ही नहीं कर पाए हैं। अब ये आप चाहे फाइनेंशियली समझें कि फाइनेंशियल तौर पर मैं बात कर रही हूँ, या आप ये समझें कि आप दो दोनों का जो रिश्ता है अभी वो सम, वो समझते हैं कि अभी इस स्टेज पर ही नहीं आया कि वो जाकर आपको प्रपोज़ करें शादी के लिए, ठीक है। या अगर उन्होंने कर भी दिया है प्रपोज़ और अभी तक ऑफ कोर्स शादी नहीं की तो उसकी कोई ना कोई तो वजह है ना बड़ी, और वो यही है, वो समझते हैं कि अभी आप लोगों का रिलेशनशिप जो है अभी मैच्योर ही नहीं हुआ, ठीक है। या अभी या दूसरी जो है वो ये हो सकती है ऑप्शन कि वो अभी तक फाइनेंशियली तौर पर उन्होंने अपने आप को इतना स्टेबल नहीं समझते कि वो आपकी भी ज़िम्मेदारी उठाएं, ठीक है ना।
जी एट ऑफ कप्स, इसकी वजह से उन्होंने एक स्टेप बैक लिया हुआ है और वो अभी तक आपको इस वजह से प्रपोज़ल उन्होंने नहीं भेजा। लेकिन लेकिन ठहरे ठहरे, यहाँ पर गुड न्यूज़ है, प्रपोज़ल वो आपको भेजेंगे, ठीक है ना, लेकिन थोड़ी धीरे से भेजेंगे, ठीक है। पहले वो चाहते हैं कि वो अपने आप को जो है वो स्टेबल करें, ठीक है। जहाँ तक आपकी, आपके लिए उनकी फीलिंग्स का ताल्लुक है तो आप तो उनको बहुत प्यारी लगती हैं, खूबसूरत लगती हो, अट्रैक्टिव लगती हो, ठीक है ना। एक मतलब हाउस वाइफ या फैमिली ओरिएंटेड गर्ल ये लगती हो, या अगर आप बॉय देख रहे हैं तो गर्ल्स जो है उनको, तो जो उनकी गर्ल है वो उनको इस तरह देखती हैं कि आप एक फुल पैकेज हो, ठीक है। लेकिन उनका हो सकता है कि कोई बीच में हर्डल है, वो अभी आपको इसलिए marriage के लिए नहीं कह रही, ठीक है। हो सकता है उनका स्टडी प्रॉब्लम हो, हो सकता है आ, उनकी स्टडी कंप्लीट ना हुई हो, या भी वो किसी कैरियर के इनिशियल स्टेजेस पर हैं, इस वजह से उन्होंने अभी तक आपको प्रपोज़ नहीं किया, ठीक है। लेकिन ये जो सन कार्ड है ये राइट अवे जो है, ये सूरज आप चमकेगा, ये जो अंधेरा है इस किस्म का डिले का, ये ज़रूर ख़त्म होगा, सूरज आएगा, ठीक है, और आपको लाइफ को ब्राइट करेगा, ठीक है। अभी मैं आपको टाइम फ्रेम बताती हूँ कि ऑलमोस्ट कब तक आपका आ, आ जाएगा रिश्ता, या आप लोगों का कब तक बात बन जाएगी आपस में, ठीक है जी। एंजल ऑफ लव है, ठीक है, आप लोगों का रिश्ता जो है एंजल ऑफ लव ने प्रोटेक्ट किया हुआ है। डेफिनेटली आपको, आपका जब प्रपोज़ल होगा, आपका शादी होगी, ठीक है, आप दोनों में इटर्नल लव होगा, ठीक है। और आप लोगों का जो रिश्ता है वो काफ़ी मजबूत हो है, ठीक है। ये हैप्पी फैमिली का भी यही कार्ड है। फोर नंबर देखिए, ये चार महीने तक तकरीबन, या चार महीने तक या फोर वीक्स भी लग सकते हैं, ठीक है ना। फोर नंबर आपके लिए किसी न तरह से प्रोमिनेंट हो सकता है। हो सकता है कि चार महीने बाद आ, उनको कुछ ना कुछ अपने फाइनेंशियल कंडीशन में बेहतरी महसूस हो, या अपने थोड़ा सा रिश्ते में स्टेबिलिटी आए, ठीक है, आ, और वो आपको प्रपोज़ कर सकते हैं, ठीक है। ब्लॉसमिंग अबंडेंस, ठीक है, आपके आने से, आपकी लाइफ में उनके शामिल होने से ब्लॉसमिंग आएगी उनकी ज़िंदगी, और आप दोनों की ज़िंदगी काफ़ी अच्छी होगी जी। थ्री नंबर भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, ठीक है। कुछ लोगों के लिए जिनका रिश्ता बहुत इनिशियल स्टेजेस पर है या जो बहुत अभी छोटे हैं, उनके लिए तीन साल लग सकते हैं शादी को, और चार साल भी कुछ लोगों के लिए लग सकते हैं। ये फोर्टी नाइन नंबर आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकता है। हो सकता है आप ऑलमोस्ट फोर्टी नाइन वीक्स लग सकते हैं, या फिर नाइन एंड फोर।
थर्टीन थर्टीन वीक्स भी लग सकते हैं नाइन प्लस फोर, ठीक है। आ, या थर्टीन नंबर आपके लिए प्रोमिनेंट हो, हो सकता है and thirteen one plus three again four, तो ये भी फोर है, ये भी फोर है, तो कुछ लोगों के लिए फोर ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है, या हो सकता है नेक्स्ट अप्रैल में आपका प्रपोज़ल हो जाए, ठीक है। तो आप लोगों की यहीं तक थी रीडिंग पाइल नंबर वन, ठीक है। I hope आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है please like, subscribe and share this video with your other buddies. And मैं आपसे मिलूंगी मेरी नेक्स्ट रीडिंग में। Bye. Hi, welcome pile number two, जिन्होंने ये ब्राउन कलर का बेयर चूज़ किया, ठीक है। ये देखते हैं कि आपका wedding proposal कब तक आ जाएगा, कब तक आपकी शादी हो जाएगी और वो कब तक आपको शादी के लिए ऑफ़र दे सकते हैं, और वो अभी तक क्या उनको मसला है जो अभी अभी तक उन्होंने दी नहीं। अच्छा जी, ये एनर्जी डेक से है journey, angel of balance, the world card, chariot, tarot से है chariot, six of pentacles, strength card, eight of pentacles, ace of pentacles and four of swords. जी ये पहले सन साइन सुन लीजिए। ये है जी अर्थ साइन, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है, टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉर्न। लियो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यहाँ, ठीक है। इसके अलावा लिब्रा, एक्वेरियस एंड जेमिनाई, यहाँ पे एयर साइन भी प्रोमिनेंट है, ठीक है ना। लिब्रा यहाँ पर दो बारी है, ठीक है। इसके अलावा कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो भी है, ठीक है। और यस, ये सन साइंस हैं, आपके हो सकते हैं या आपके होने वाले फ्यूचर पार्टनर के हो सकते हैं। जी प्रपोज़ल के बारे में हमने जांचना है आज। तो जी फोर ऑफ सोर्ड्स, ये भी कुछ सेट सेट बैक है, हुआ हुआ है जी, ठीक है। उनको जो आपके पार्टनर हैं, ठीक है, या तो आपके साथ उनका कोई ब्रेकअप चल रहा है या कंप्लीशन इस टाइप की कोई चीज़ चल रही है, ठीक है, कोई लड़ाई हुई हुई है या कुछ मसला चल रहा है, या फिर ऐसे हुआ कि उनका पास्ट में कुछ इस तरह का था आपसे पहले, जो उनका पास्ट था उसकी वजह से वो काफ़ी टूटे हुए हैं, ठीक है। उनको हीलिंग की ज़रूरत है, उनको रिन्यूअल की ज़रूरत है। अभी वो फ़ौरन से शादी की तरफ नहीं जाना चाहते हैं, ठीक है ना। कोई उन्हें आ, किसी किस्म का हार्ट ब्रेक हुआ था पास्ट में, जिसकी वजह से वो अभी तक मतलब सफ़र कर रहे हैं और वो अभी इस बारे में इन्होंने ज़्यादा नहीं सोचा, ठीक है। और फिर दूसरी बात ये भी है, कुछ लोगों के केसेस में आपके जो पार्टनर हैं उनका अभी नया नया जॉब लगा है, ठीक है, ये सब विद एस ऑफ पेंटिकल्स। उन्होंने अभी भी कोई जॉब ढूंढी है या फिर उन्होंने कोई नया बिज़नेस स्टार्ट किया है, कोई नया शॉप खोला है, ठीक है, किसी किस्म का उनका कोई नया व्यापार शुरू हुआ है जिसकी वजह से वो काफ़ी बिज़ी हैं और उन्होंने आपको थोड़ा सा इग्नोर किया है इस बात से, शादी की बात पर, ठीक है ना। कोई थर्ड पार्टी किसी किस्म की यहाँ पे सिचुएशन नहीं है जिस वजह से आपको उन्होंने इग्नोर किया हो। वजह यही है कि या तो आ, उनको उनका पास्ट में उनका अभी तक दिल टूटा हुआ है, वो ऐसे अभी सोच रहे नहीं है जल्दी से शादी के बारे में, या फिर ये हो सकता है कि उन्होंने नया कोई जॉब कोई काम शुरू किया हो, या दोनों केस भी हो सकते हैं उनके साथ, ठीक है। लेकिन काम वाले पे मैं ज़्यादा एम्फसाइज इसलिए कर रही हूँ क्योंकि साथ ही एट ऑफ पेंटिकल्स आया है। ये टिपिकल काम या ओवर वर्क, हार्ड वर्क, ठीक है, दिन रात काम करने का कारण होता है। तो वो दिन रात जो है दिलजमी से काम कर रहे हैं, ठीक है, इसकी वजह से उन्होंने अभी तक इस बारे में ज़्यादा नहीं सोचा है, ठीक है। ऐसी कोई बात नहीं कि वो आपसे प्यार नहीं करते हैं या आप उनको पसंद नहीं हो या वो आपको अवॉइड कर रहे हैं कि या उनकी लाइफ में कोई और ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। उनको अपने काम से भी प्यार है और वो काफ़ी उसको भी अपना, जो कि बहुत अच्छी बात है। देखिए इन the end ये आपके लिए भी तो फ़ायदेमंद होगा ना, क्योंकि जब आप उस उनकी वाइफ बनोगे तो ये आपके लिए भी इक्वली इम्पोर्टेंस रखेगा उनका काम। ये स्ट्रेंथ कार्ड जिन लोगों के पार्टनर्स लियो हैं या जो खुद लियो हैं वो ज़रा काइंडली ज़्यादा गौर से सुनिएगा। तो विद स्ट्रेंथ कार्ड आपका जो लव पैशन जो है वो काफ़ी स्ट्रांग है, ठीक है ना। आपको वो अपनी ताकत समझते हैं, आप उनकी ताकत हो, आप उनको सपोर्ट करते हो, आप उनको काफ़ी मेंटली उनको काफ़ी एम्पावर करते हो, आपको कोई ग्रीड नहीं है उनसे, आपने कभी ऐसी कोई मटीरियलिज्म उनको नहीं दिखाया, आप आप ब्रेव हो, ठीक है ना। ये देखकर आपको तो उनको भी काफ़ी और भी उनको शक्ति मिलती है ये काम करने की, ठीक है। विद सिक्स ऑफ पेंटिकल्स काफ़ी अच्छे इंसान है जी, जेनरस हैं, आपको भी बहुत खुश रखेंगे, आपको कोई फाइनेंशियली प्रॉब्लम किसी किस्म का नहीं आने देंगे, ठीक है। आ, लेकिन आ, मसला यही यहाँ पर पड़ा हुआ है कि उन्होंने प्रपोज़ अभी तक इसलिए नहीं किया क्योंकि क्योंकि वो काम में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं अभी, ठीक है। हो सकता है आप में से जो है कुछ लोगों के पार्टनर वो अभी एज में छोटे हैं या आप अभी एज में अर्ली ट्वेंटीज़ में हो, इस या nineteen, twenty, twenty three, twenty five ये किस एज है ऑलमोस्ट, या ट्वेंटी एट तक भी हो सकती हैं। आज तक आजकल तो थर्टीज़ में भी इवन मतलब कुछ लोग नहीं स्टेबल हो पाते हैं, job job opportunities you know इस किस्म का मसला चलता है देश में। तो इस किस्म का मसला सिर्फ उनको यही प्रॉब्लम है जो उन्होंने अभी तक आपको अभी प्रॉपर आंसर नहीं किया है प्रपोज़ल के लिए। लेकिन एज़ सून एज़ उनका ये बिज़नेस का या काम का मसला सॉल्व होता है, वो definitely with the chariot card बहुत तेज़ी से आपकी तरफ प्रपोज़ल भेजेंगे, ठीक है। ये चैरियट कार्ड होता है मूव आगे आने का, आगे आगे प्रपोज करने का या आगे जाके कोई भी काम करने का, और बहुत तेज़ी से, ठीक है। जैसे उनका मसला सॉल्व होगा वो डेफिनेटली आपको प्रपोज़ करेंगे, ठीक है। आपने कोई नेगेटिविटी नहीं लानी है अपने दिमाग में कि पता नहीं क्या बात है, ठीक है। अच्छा, विद एट, एट ऑफ पेंटिकल्स हो सकता है एट, एट मंथ्स लग जाए उनको, ठीक है ना, सिक्स मंथ्स लग जाए, छः से आठ महीने के दरमियान हो सकता है या छः से आठ वीक्स भी लग सकते हैं। लेकिन क्योंकि उनको कैरियर में स्टेबल होना है तो ये थोड़ा सा ज़्यादा उनको वक्त लग सकता है, ठीक है। इसलिए उन्होंने अभी रिट्रीट किया हुआ है। आपने बस धीरज रखनी है, परेशान नहीं होना, ठीक है ना। एंजल ऑफ बैलेंस, आप भी अपने आप को बैलेंस रखें, उनको भी बैलेंस होने दें, उनके वर्क एंड करियर और लव लाइफ को एंजल ऑफ बैलेंस कह रहे हैं कि दोनों, जब दोनों बैलेंस होंगे तो डेफिनेटली आपको जल्दी से प्रपोजल भेज देंगे, ठीक है जी। जर्नी, इट्स अ जर्नी, उनके लिए, उनके लिए न्यू जर्नी है, ठीक है। टू नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है ना। कुछ लोगों के लिए दो साल भी हो सकते हैं, जो बहुत, जो भी मतलब छोटे हैं देख रहे हैं या भी जो कॉलेज गोइंग है, तो उनके लिए दो साल भी लग सकते हैं, ठीक है जी। आ, ये जर्नी है उनका जो उनको कंप्लीट करना है, ऑफ कोर्स सबको ही करना पड़ता है ये जर्नी। तो विद द वर्ल्ड कार्ड आप उनके वर्ल्ड हो, आपको बहुत प्यार करते हैं, आपको जो है हनीमून और इस तरह की जगहों पर भी वो ले जाना चाहते हैं आपसे, तो वो बहुत प्यार करते हैं, ठीक है जी। तो पाइल नंबर टू जी, इलेवन, इलेवन नंबर आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकता है, ट्वेल्व नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, एंड टू नंबर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। ये मंथ्स हो सकते हैं या वीक्स भी हो सकते हैं, ठीक है। आई होप द रीडिंग इज आपके साथ जो है ये जो रीडिंग है रेजोनेट हुई है, तो please like and share and subscribe my channel, press the bell icon. मैं आपसे मिलूँगी नेक्स्ट रीडिंग में। Bye. Hi welcome pile number three, जिन्होंने ये शॉकिंग पिंक कलर का बोर्ड चूज़ किया था। आइए देखते हैं कि आपके कार्ड्स क्या कहते हैं। हम्म। हाय वेलकम पाइल नंबर थ्री, जिन्होंने ये पिंक कलर का बोर्ड चूज़ किया था। ये देखते हैं कि आपके कार्ड्स जो हैं वो क्या कहते हैं, क्या आपका प्रपोज़ल कब तक हो जाएगा और क्या मुश्किल पेश आ रही है कि अभी तक प्रपोज़ल नहीं आया। The sun card, strong warning, oh, the temple path, tarot C I G, king of pentacles, nine of cups, star card, fool, five of pentacles and three of swords. जी, तो पाइल नंबर थ्री, आप लोगों के जो सन साइंस हैं वो हैं जी टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन, ठीक है, लिब्रा, एक्वेरियस एंड जेमिनाई। एक्वेरियस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, जो भी एक्वेरियस है प्लीज़ कमेंट में बताइए एक्वेरियस कौन है। एंड कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, ठीक है। लेकिन ये टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन जो है ये आपके पार्टनर हैं, जिन जिनके टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन है पार्टनर, ठीक है ना, वो काइंडली ज़रा गौर से सुनिएगा, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा ये रीडिंग रेजोनेट होगी उनके साथ हंड्रेड परसेंट, बाकियों के साथ भी होगी लेकिन ये इनके लिए थोड़ा ज़्यादा है। अच्छा जी, तो पाइल थ्री, आपके जो पर्सन हैं या जो आपके माइंड में है जिनके साथ आपने शादी करना चाहते हैं या जो आपके क्रश हैं या जो जिनसे जिनकी तरफ से आपको प्रपोज़ल का इंतज़ार है, ठीक है। अभी यहाँ तो आपने उनके साथ काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़ा करके उनका दिल विल तोड़ा हुआ है, ठीक है ना, काफ़ी ज़्यादा आप दोनों की लड़ाइयाँ हुई हैं, ठीक है। या फिर उनके साथ ये मसला है कि उनका जो पास्ट था लाइफ का, पास्ट जो रिलेशनशिप था आपसे पहले, उन्होंने उनको बहुत बुरी तरह से तोड़ा हुआ है, तो वो अभी शादी के बारे में नहीं सोच सकते। हो सकता है उनके साथ जो आपसे पहले थे उनका काफ़ी अच्छा बॉन्ड हो रहा हो और काफ़ी उनको उनसे प्यार हो, प्यार ना भी हो लेकिन हो सकता है उनकी अटैचमेंट बहुत ज़्यादा हो इस वजह से, लेकिन उन्होंने काफ़ी उनको कार्मिक पार्टनर थे उन्होंने और उन्होंने काफ़ी उनके साथ बुरा किया और उनका दिल काफ़ी टूट गया, ठीक है ना। तो अभी वो शादी वाली बात पर इतना बिलीव नहीं करने करते हैं, इसलिए शायद वो आपको शादी के लिए इतना ज़्यादा रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं। With the five of pentacles, उनकी इस टाइम ये एनर्जी है कि वो उनको ऐसे लगता है कि उनके लिए ज़िंदगी के ये बहुत ज़्यादा हार्ड टाइम्स हैं, ठीक है। वो काफ़ी एंग्जाइटी में है, उन्हें अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है, ठीक है। उनको शायद आपके प्यार पर भी कहीं ना कहीं डाउट है कि पता नहीं अब आप ही उनसे प्यार करते हो या नहीं, आप ही कहीं मटीरियलिस्टिक तो नहीं हो, ठीक है ना। आ, उनको कॉन्फिडेंस नहीं है, उनको आ, मतलब इस बात पर कि आप लोगों का रिश्ता कैसा रहेगा या कैसे नहीं रहेगा, उनको इस बात पर अभी जो है ना किसी किस्म का श्योरिटी नहीं है कि क्या बनेगा आप दोनों का, ठीक है ना, कि आप लोग आगे जाकर कर भी पाओगे को कोऑपरेट कि नहीं, ठीक है। और इस वजह से वो काफ़ी अभी इस डाउट वाली एनर्जी में है। विद द फुल कार्ड हो सकता है आप लोगों का रिश्ता नया नया बना है, ठीक है, आप लोग अभी इनिशियल स्टेजेस पर हो, और आप ये भी हो सकता है कि उनको पास से निकलने के लिए आप में से किसी ने हेल्प की हो और उसकी वजह से आपको काफ़ी एडमायर करते हैं, आपने उनको काफ़ी मेंटल सपोर्ट किया है कि वो अपना दुख पुराना भूल सकें, ठीक है।
लेकिन वो अभी फुल एनर्जी में है, वो अभी अप, अपने पास से बाहर आना चाहते हैं, अपने पुराने वाले में, पुराने वाले पास से, ठीक है। लेकिन स्टार उनके दिल की राजकुमारी, उनके दिल के राजकुमार आप ही हो, ठीक है। ये सरप्राइज़ का कार्ड होता है, वो सरप्राइजिंगली किसी दिन आपको, सरप्राइजिंगली किसी दिन आपको प्रपोज कर देंगे, ठीक है। ये बात आप याद रखिएगा। तो आपके लिए वो बहुत अहम जो है वो दिन होएगा और आप उस दिन बड़े खुश होगे, ठीक है। आपको वो ऐसे ही समझते हैं कि जैसे हम स्टार्स को दूर से देखते हैं, आप बहुत खूबसूरत हो सकते हो, ठीक है। ये भी हो सकता है आप काफ़ी मतलब वो जो जो लोग होते हैं ना थोड़े मशहूर, जैसे कॉलेज में काफ़ी किसी भी बात की वजह से कोई मशहूर हो जाता है, आप इस तरह के हो, अपनी खूबसूरती को लेकर के कह सकते हो या किसी स्किल्स की वजह से आप काफ़ी स्किलफुल हो, लायक हो। बहरहाल वो अपने आप से आपको ना काफ़ी ऊपर समझते हैं, किसी भी लेवल पर, स्किल लेवल पर ले लें या लुक्स के लेवल पर ले लें या कुछ भी ले लें, ठीक है जी। नाइन ऑफ कप्स जो है, आप उनको काफ़ी मेंटली सेटिस्फाई करते हो, आप उनकी विश फुलफिलमेंट हो, ठीक है ना। आपको वो काफ़ी लग्जूरियस लाइफ देंगे, आपकी ज़िंदगी में काफ़ी ग्रीनरी होगी, ठीक है ना। आपको जब वो प्रपोज proposal करेंगे तो आपका प्रपोज़ल भी काफ़ी रोमांटिक होगा, हो सकता है किसी ग्रीन प्लेस पर हो, ठीक है, जहाँ पर ग्रीनरी होती है या जहाँ पर नेचर नेचुरल ब्यूटी होती है, ठीक। किंग ऑफ पेंटिकल्स हैं जी आपके आ, होने वाले पति या पत्नी, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न, काफ़ी मैंने फाइनेंशियली वेल ऑफ होंगे, ठीक है। इनका अपना कारोबार हो सकता है, पीछे बाप दादा के काफ़ी ज़्यादा पिता वगैरह के होती है वेल्थ, इनहेरिटेड वेल्थ होती है इनके पास, स्टेबल होते हैं, ये कमिटमेंट देता है। किंग ऑफ पेंटिकल ऐसा किंग है जो स्टेबल रहता है, कमिटमेंट देता है, वो कभी भागेगा नहीं, छोड़ के नहीं जाएगा, ठीक है जी। विद द टेम्पल पाथ आपको दुआ करनी पड़ेगी, आपको प्रार्थना करनी पड़ेगी, आपको प्रे करनी पड़ेगी इसके लिए, अपने रिलेशनशिप के लिए, ठीक है। ये आपके लिए एनर्जी है, आपके लिए डेफिनेटली बहुत ज़रूरी है। ओके जी, स्टॉर्म वार्मिंग, आपने कोई ऐसा ना आपके साथ मसला है कि आपने अभी अपनी शादी की, आप शादी के कार्ड्स तो देख रहे हो, लेकिन आपने कोई ऐसा प्रॉब्लम है आपके साथ, कोई ऐसा काम आपका अभी पेंडिंग रहता है कि जो आपने अभी कंप्लीट नहीं किया कि आपकी शादी हो अभी राइट now, या तो आपका अभी स्टडीज़ पूरा नहीं है या आपको फाइनेंशियल मसला है, ठीक है ना। आपको स्टॉर्म वार्मिंग है, आप जल्दी से उसको काम पूरा करें क्योंकि जल्दी से आपका जो प्रपोज़ल है बहुत नज़दीक है, आपकी शादी काफ़ी नज़दीक है। With the sun card your future is bright, your जो है अपकमिंग जो आपका लाइफ पार्टनर है वो आपको काफ़ी ब्राइट और सिक्योर फ्यूचर देने वाला है, ठीक है। आपकी जो डल सी लाइफ है, ब्लैक शेडो, वो चला जाएगा, ठीक है जी। टाइम फ्रेम मैं आपको बताती हूँ, ये तीन माह हो सकती हैं, ठीक है, तीन महीने हो सकते हैं या फिर ट्वेल्व मंथ्स भी हो सकते हैं, टेन मंथ्स हो सकते हैं या वन ईयर। इस टाइम फ्रेम में डेफिनेटली आपका प्रपोजल हो जाएगा, ये पक्की बात है, और आपका शादी भी हो जाएगी, ठीक है जी। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है पाइल थ्री, तो subscribe my channel and press the bell icon. मैं आपसे मिलूंगी मेरी नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा एंड बाय बाय।